वंदे मात्रम भारत दिश्क की ग्यारा ऐसी रोचक जानकारी जैसे सुनकर प्रत्तिक भारती खासीना गर्वत से चोड़ा हो जाएगा तो देखते रहेए नमस्कार मैं वहल पेशेंद्रे बहुत स्वागते आपका अगर आप पहली बार आये हो आपको ग्यान वर्दर को टेक्निकल नॉलज़ लेने में इंट्रेस्ट है तो सब्क्राइब बटन को दबाईए और बैल आइकों पर क्लिक करना बिलकुल न भूलेजे से आपको नए न दिन हमारे भारत के पूर्व राष्टपती एपीजे अब्दूल कलाम गए थे 26 में 2005 उस दिन से स्वीजर लेंड की गवर्मेंट ने नकी किया कि हमेशा के लिए हम इस दिन को साइंस दे के रूप में मनाएंगे भारत ने इतियास में कभी भी किसी देश पर सामने से जाए तो भारत का नाम भारत गण राज्य है किन्तो आज हम उसे सिर्फ भारत नाम से पुकारते हैं भारत देश की कोई भी राष्ट्र पासा नहीं वैसे हां हिंदी एक खौपी सी लेंग्वेज है जो भारत में ज्यादा दर बूली जाती है किन्तों उसके अलावा भी इं जिसके गिंती विश्व के साथवे अजूबय में भी गिनी जाती है हमपी, कोणाक, नालंदा, खजुराओ इस प्रकार से हमारे देश में कुल मिला के साथ अजूबय है अगर फेस्बुक की बात करें तो फर्स्ट फिमेल एंजिनर जिसको हायर किया हो फेस्बुक ने वो थी भारती अमेला रूची संग्वी यूमन कॉम्पूटर सकुन तला देवी जो भारत की है जिनोंने 1982 में 13 अंको का जो गुणाकार है 28 सेकंड में करके वर्ल्ड रेकॉर्ड कायम किया थ गणित की बात छीड़े हो दोस्तों तुमें आपको बता दू के गणित के मामले में हमारा भारत देश विश्व गुरू के समान माना जाता है क्योंकि हमारे भारत देश ने बहुत सी पद्दतियों में विश्व को योगदान दिया हुआ है वो कहते हैं न कि देतान दसमलो भारत तो यूँ चान पे जाना मुश्किल था सतरंच का अविश्कार भी भारत देश में ही हुआ था भारत में लगबग 3 लाग से भी अधिक मस्जिद है जो किसी अन्य देश से भी अधिक है यहां तक कि इसलामिक देश से भी अधिक है इसलाम तुनिया का और भारत का दूसरा सबसे बड़ा धर्म है असा है कि आपको इस जानकारी बहुत पसंद आई होगी पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए एक भारती होने के नाते आपस में इस जानकारी अवश्य शेयर करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए गुडबाई जाए हिंद वंदे मातरम आपका हरपल मंगल में हो धन्यवाद